Hello student, welcome to our YouTube channel Sanra Advance Education. आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास फिफ्थ की हिंदी व्याकरण की पुस्तक स्पर्श का Lesson 5 का Part-2। Part-1 इसका पहले आ चुका है, जिसमें हमने लिंग और, और वचन के बारे में बात की थी। आज हम इस लेसन में कारक के बारे में बात करेंगे। Let's begin the lesson. कारक लिंग तथा वचन के समान कारक भी संज्ञा का एक प्रमुख विकारी तत्व है। मतलब जैसे लिंग और वचन एक विकारी तत्व होते हैं संज्ञा के, उसी प्रकार से कारक भी संज्ञा का प्रमुख विकारी तत्व है, क्योंकि यह भी संज्ञा की रूप रचना को प्रभावित करता है। कारक आखिर है क्या, कारक क्या है, इसके बारे में हम बात करते हैं। संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के किसी शब्द के साथ उसका संबंध दर्शाया जाए, सर्वनाम या फिर संज्ञा के जिस रूप से वाक्य के किसी शब्द के साथ, मतलब वाक्य के किसी शब्द के साथ उसका संबंध दर्शाया जाए, उसे कारक कहते हैं। कारक के भेद, कारक के आठ भेद होते हैं। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक। अब हम बात करते हैं, इनको डिटेल में डिस्कस करते हैं कि ये कारक क्या-क्या होते हैं। कर्ता कारक संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के करने वाले का ज्ञान हो, क्रिया के करने वाले का ज्ञान हो, उसे कर्ता कारक कहते हैं। ठीक है, जिस संज्ञा के जिस रूप से हमें क्रिया के करने वाले का ज्ञान होता है उसे हम कर्ता कारक कहते हैं। इसका विभक्ति चिन्ह ने होता है, मतलब उसमें ने आता है। जैसे उदाहरण दिया है, राम ने तीर चलाया, ठीक है, तो यहाँ पर कर्ता कारक होगा। मोहन ने गीत गाया, मतलब कर्ता के द्वारा किया गया, कर्ता के द्वारा क्रिया की जाती है। राम ने तीर चलाया, मोहन ने गीत गाया, और इसकी विभक्ति चिन्ह ने होता है। कर्म कारक संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप पर क्रिया के व्यापार का फल पड़े वह कर्म कारक कहलाता है। या फिर हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, वह वस्तु या व्यक्ति जिस पर वाक्य, वाक्य की क्रिया का प्रभाव पड़ता है, वाक्य की क्रिया का प्रभाव पड़ता है, वहां पर कर्म कारक होता है। ठीक है, जैसे यहाँ पर दिया है राम ने रावण को मारा, तो यहाँ पर क्या है, कर्म कारक है। गीता ने सीता को गीता सुनाया, तो यहाँ पर भी कर्म कारक है। कर्ण कारक, कर्ता जिस साधन के द्वारा अथवा जिस साधन की सहायता से क्रिया को संपन्न करता है, कर्ता जिस साधन के द्वारा या फिर जिस साधन की सहायता से क्रिया को संपन्न करता है, क्रिया को पूरा करता है, वह कर्ण कारक कहलाता है। इसका विभक्ति चिन्ह से तथा के द्वारा होता है। जैसे राम ने रावण को तीर से मारा, ठीक है, तो यहाँ पर साधन दिखाया गया है तीर से, ठीक है, तीर दिखाया गया है साधन, और से इसमें इसका विभक्ति चिन्ह होता है, तो यहाँ पर कर्ण कारक है। वैसे केवट ने नौका के द्वारा नदी पार की, साधन दिखाया गया है नौका के द्वारा, विभक्ति चिन्ह आया है, तो मतलब यहाँ पर कर्ण कारक है। संप्रदान कारक, कर्ता जिसके लिए कुछ करता है अथवा जिसे कुछ देता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। इसका विभक्ति चिन्ह के लिए तथा को, मतलब देने का भाव इसमें निहित होता है। जैसे राम ने पक्षियों को दाना दिया या फिर राम गुरु के, राम गुरु जी के लिए फल लाया, यहाँ पर इसके अंदर देने की भावना निहित होती है, ठीक है, तो जहाँ पर देने की भावना निहित होती है या फिर के लिए या को विभक्ति चिन्ह आते हैं, तो वहाँ पर कर्ण संप्रदान कारक होता है। और इसमें साधन मेन होता है, साधन की सहायता से या फिर साधन इसमें मेन होता है। अपादान कारक, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसके पृथक होने, तुलना, भाव, ईर्ष्या, द्वेष, घृणा आदि का भाव प्रकट हो, मतलब उसमें या तो पृथक होने का भाव हो या फिर तुलना की जा रही हो या फिर भाव हो या फिर ईर्ष्या हो या फिर द्वेष या घृणा का भाव हो, तो वहाँ पर अपादान कारक होता है। जैसे पेड़ से पत्ते गिरते हैं, मतलब पेड़ से पत्ते गिरते हैं मतलब पृथक होने का भाव यहाँ पर आ रहा है, मतलब यहाँ पर अपादान कारक है। राम मोहन से घृणा करता है, घृणा का भाव आ रहा है, तो यहाँ पर भी अपादान कारक है। वह शेर से डरता है, डरने का भाव आ रहा है। सीता रीता से ईर्ष्या करती है, ईर्ष्या का भाव आ रहा है। रीमा श्यामा से मधुर गाती है, यहाँ पर तुलना की जा रही है, तो यहाँ पर अपादान कारक है। संबंध कारक, संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के अन्य संज्ञा या सर्वनाम शब्द से ज्ञात हो वह संबंध कारक होता है। मतलब जहाँ पर संबंध दिखाया जाता है संज्ञा या सर्वनाम के जिस शब्द से उसका संबंध वाक्य के किसी अन्य संज्ञा या सर्वनाम से ज्ञात हो तो वहाँ पर संबंध कारक होता है, संबंध दर्शाया जाता है इसमें, और इसका विभक्ति चिन्ह का, के, की, रा, री है। उदाहरण के लिए राम का घर, मतलब यहाँ पर संबंध दिखाया जा रहा है, राम का घर मतलब घर, घर से उसको संबंधित किया जा रहा है। राम के कपड़े, राम की गाड़ी, मेरा घर, मेरे कपड़े, मेरी गाड़ी। तो इन सभी ये जो सेंटेंस दिए गए हैं इनमें संबंध कारक है। अधिकरण कारक, संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के आधार तथा आश्रय, स्थान, समय या अवसर का ज्ञान होता है वहाँ अधिकरण कारक होता है। इसका विभक्ति चिन्ह में तथा पर होता है। जैसे उदाहरण दिया है, जग में पानी है, मेज पर किताब है। ठीक है, तो यहाँ पर अधिकरण कारक है। संबोधन कारक, संज्ञा के जिस रूप से किसी को बुलाया, पुकारा अथवा संबोधित किया जाता है, मतलब जहाँ पर किसी को बुलाया जाता है, पुकारा जाता है या फिर संबोधित किया जाता है किसी को, तो वहाँ पर संबोधन कारक होता है। प्रमुख संबोधन शब्द अरे या फिर हे है। उदाहरण के लिए, हे भगवान हमारी रक्षा करना, ओ सब्जी वाले इधर आना, अरे तुम कब आए। नोट, संबोधन कारक में संज्ञा के बाद संबोधन चिन्ह भी लगाया जाता है। इसकी मेन अगर आपको पहचान करनी है तो उसमें संज्ञा शब्द के बाद संबोधन चिन्ह आता है। ठीक, यहाँ पर कारक के प्रमुख भेद तथा विभक्ति चिन्ह दिए गए हैं। कर्ता, इधर कारक दिए, इधर विभक्ति चिन्ह दिए हैं। कर्ता ने इसका विभक्ति चिन्ह होता है, कर्म इसका विभक्ति चिन्ह को होता है, कर्ण का विभक्ति चिन्ह से या फिर के द्वारा होता है, संप्रदान का को या के लिए इसमें देने का भाव निहित होता है, अपादान में से और इसमें पृथक होना या फिर तुलना, भय, ईर्ष्या आदि का भाव होता है। संबंध में का, की, के या री, रे आदि शब्द आते हैं, मतलब संबंध दर्शाया जाता है। अधिकरण में में या फिर पर आते हैं। संबोधन में हे, ओ, अरे, और सबसे ज़्यादा इसकी पहचान करनी हो तो संज्ञा शब्द के बाद उसमें संबोधन चिन्ह दिया हुआ होता है। तो ये था क्लास फिफ्थ का Lesson 5, और आज हमने इसमें पढ़ा, ये Part-2 था और Part-2 में हमने आज पढ़ा कारक के बारे में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.